आज का ये प्रेस ब्रीफिंग का उफदर्शे ये था एक तो जो आयोग जो सुधार के जो कदम उठा रहे हैं उससे हम अपने कैंडिडेट्स को भी अव्वे करना ज़रूरी है क्योंकि उन्हें भी समझना चाहिए कि ये उनके हित का ये बात है जिसे मैंने उदारंग दिया कि कैंडिडेट्स परिच्छा के बाद भागे नहीं कि पंदर मिने ठुट करके अपने समक्ष वो अपना कॉपिस को सील करवा ले दूसरा ये भी था कि कुश्चन पर उनके समक्ष ही खुलना है अंसील होना है ये सब बातों की जानकारी अगर हम कैंडिडेट्स को नहीं देंगे तो एक्जाम की प्योरिटी जो है उसकी स्वक की जानकारी देना की उस आज प्रेस की प्रिफिंग का ये नहीं देश्टी सेवन कब कैसे क्या होड़ा है शिक्स्टी सेवन वाजना जो एक्जाम है ये हमारा बीस और बाइस सप्टेम्र दो सिफु नहीं है कि बड़ी संख्या में लोग रहते हैं और सेंटर अच्छे सें करेंगे इसको और इसका हम लोग परसेंटाइल सिस्टम से हम इसको समेकित कंबाइन कॉमन मेरिटलिस वनाएगे इस वर्ट क्या विसेस्ता रहेगी परिच्छा के दौरान हम लोग कई विसेस्ता हों को कर रहे हैं एक को कैंडिडेट्स को हम कहेंगे कि आप एक घंडा पहल और उनको भी इंस्ट्रक्शन्स पढ़ लेना चाहिए, क्योंकि कुछ ने कुछ पड़िवर्तन होते रहता है, तो आसा ना समझें कि हमको तो सब मालूम है, इसलिए वो इंस्ट्रक्शन्स भी पढ़ें, अपना व्यवस्तित हो जाएं, और हम भी व्यवस्तित हो जाएं, और कुछ पेपर उनके सामने जो होगा, तो पांच मिनट पहले, परिच्छा परादम होने के पांच मिनट पहले हो आएगा, सील कंडिशन में आएगा, और उनके समझ को सील खोल करके कुछ पेपर का विधरन किया लिए, तो कैंड़िट्स के लिए इतनी बाते हैं, इसके अला और यह से क्रिक्रट राएगा, और यह एक कंप्लिकेटर फर्मॉलेशन भी हो सकता है, इस पर ओ-मर शीट भी सभी को देना जाएगा गैंगा, ऑफकर्स, तो कैसे सकैन करके पीटी मेंस, ओ-मर शीट का जो होगा जो दोड़ गैंगा, जैसे पहले वीडिए हैं, जैसे पहल